Morning to all of you. अभी दिन के लगभग 9 बज रहे हैं और आप सभी ने ट्यून किया आपका अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल Saga Flashback. जो भी इस वीडियो को आफ्टरनून में देखेंगे वेरी गुड आफ्टरनून, और मैच चूँकि शाम को है तो जो भी शाम को इस वीडियो को देखेंगे very good evening to all of you. आपको पता है इंडियन प्रीमियर लीग 74 मैचेज की सीरीज है। अभी यहाँ पे 23 मैचेज हुए हैं, यानी 51 मैचेज अभी भी यहाँ पे बचे हुए हैं। 51 मैचेज का मतलब आपके सारे लॉसेज यहाँ पे ipl में रिकवर हो सकते हैं। तो पहली बात तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है, सारी बातें आपको समझ में आ जाएंगी। दूसरी चीज़, आप सभी के लिए 10 लाख रुपए का मेगा गिव अवे कॉन्टेस्ट हमने रखा है, जिसमें पार्टिसिपेट आप कैसे करोगे। सिंपल है, एक कोई भी अच्छा सा कमेंट करना है, लाइक करना है वीडियो को, शेयर करना है। जिस यूट्यूब चैनल को आप देख रहे हो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर देना, और प्लस आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको आपको ज्वाइन करना है। मैं आपको टेलीग्राम की यूजर आईडी बता देता हूँ, Saga Flashback, Saga Flashback Ankur, बिना स्पेस के, S A G F L A S H B A C K A N K U R. जब आप इस पर क्लिक करोगे एट the rate लगा करके, तो वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखना हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको दिख जाएगा, हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक दिख जाएगा आपको, और ये वाली यूजर आईडी भी वहाँ लिखी हुई होगी। यहाँ पे देख सकते हो हमारा टेलीग्राम चैनल है, ये हमारी यूजर आईडी है जो आपको दिख रही है, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, क्लिक करने के बाद डायरेक्टली ये खुलेगा, यहाँ देख सकते हो व्हाट्सएप नंबर, यूजर आईडी और टेलीग्राम चैनल का लिंक। कल भी आपने देखा कि हमने दो ipl के मैच कवर किए थे, एक तो हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया, एक हमारा बहुत ज़्यादा अल्ट्रा क्लीन स्वीप नहीं हुआ लेकिन फिर भी प्रॉफिटेबल रहा। ठीक है, तो फैंटेसी गेम तो इसी का नाम है, हर मैच आपका अल्ट्रा क्लीन स्वीप हो ये तो पॉसिबल है नहीं। हमने टारगेट किया है 74 मैचेज को, जिसमें से लगभग 70 मैचेज हम लोग क्लीन स्वीप करने की कोशिश करेंगे। अभी तक ipl में जो 23 मैचेज हुए हैं उसमें से हमने 21 मैचेज में अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया है, हमने जो कवर किया है वो 22 मैच किया है। विनिंग मैं अभी आपको दिखाऊंगा, आपको पता लग जाएगा। ये मैच होने वाला है एम Chinnaswamy Stadiu Bengaluru में। आज केवल एक मैच है शाम को 7:30 बजे से। अब यहाँ पे इस पिच पे ऑलरेडी इस सीजन भी मैच हो चुका है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे कुछ मैचेज हुए हैं, जैसे कि ये वाला मैच, ये वाला मैच, इसका रिजल्ट क्या है, रन क्या है, वो आपको सामने दिख रहा है। अभी मैं डिटेल में एनालिसिस करूँगा। कुछ इंपॉर्टेंट स्टैट्स भी मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, प्लस यहाँ पे प्लेइंग 11, प्लेयर्स बैटल, सब कुछ मैं आपको बताऊँगा। लेकिन आपको पेशेंस रख के वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना है। आपको एक एक बात मैं समझा दूंगा, फिर आपको कुछ भी सोचने समझने की ज़रूरत नहीं है, टीम अच्छे से आप बना लोगे। यहाँ पे देख सकते हो इंटरनेशनल मैच टोटल सात खेले गए, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम का अच्छा रिकॉर्ड है। एवरेज स्कोर 155 है, इंडिया का सबसे हाईएस्ट है 202 और 122 श्रीलंका का लोएस्ट है। चार बार 150 से कम गया है, दो बार 190 से ज़्यादा गया, बाकी एक बार ये हुआ है। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहता है डोमेस्टिक मैच का रिकॉर्ड, क्योंकि ipl डोमेस्टिक सीरीज है। वैसे इसको देख करके अंदाज़ा लग गया होगा कि बैटिंग सेकंड करने वाली टीम का ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड है। रन की बात करें तो बहुत ज़्यादा स्कोर यहाँ नहीं बनते हैं, लेकिन इस सीजन बने हैं। टोटल 118 डोमेस्टिक टी ट्वेंटी हुए हैं, जिसमें से कि तिरपन बार बैटिंग फर्स्ट और तिरसठ बार बैटिंग सेकंड ने विन किया है। यहाँ भी बैटिंग सेकंड करने वाली टीम का अच्छा रिकॉर्ड है। एवरेज स्कोर एक सौ पैंसठ है, हाईएस्ट आरसीबी का दो सौ तिरसठ है, लोएस्ट भी आरसीबी का 82 है। स्कोरिंग पैटर्न 28 बार 190 प्लस गया है, 36 बार 150 के नीचे गया है, यानी दोनों तरीके की सिचुएशन है। प्लस यहाँ पे 31 और 23 बार रिस्पेक्टिवली इस तरीके के ड्यूरेशन में रन बना है। ऑन एन एवरेज एक सौ पैंसठ एक अच्छा रिकॉर्ड है, वो भी जब यहाँ पे इतने सारे डोमेस्टिक मैचेज हो चुके हैं। 118 मैच में भी इतना एवरेज स्कोर कायम है, मेंटेन है, यानी अच्छे स्कोर यहाँ पे बनते हैं। अब यहाँ पे आते हैं रिसेंट मैचेज पे। 174 लास्ट मैच में आरसीबी ने बनाया था और डिफेंड कर लिया था, दिल्ली को हरा दिया था। 9 विकेट पेसर और 5 विकेट स्पिनर। यहाँ पे ऐसी पिच है कि पेसर स्पिनर दोनों को मदद मिलती है। इसके पहले आरसीबी ने 212 बनाया, यहाँ पे लखनऊ की टीम ने इसको चेस कर लिया। अब इस मैच में देखो, ये इसी सीजन मैच हुआ था, यहाँ पे लखनऊ की टीम ने चेस कर लिया इतना बड़ा टारगेट, यानी एक बैटिंग पिच तो है। 9 विकेट पेसर और 2 विकेट स्पिनर, बाकी यहाँ पे ये दोनों आप देख सकते हो इस तरीके से यहाँ बना है। यहाँ पे चेस कर लिया गया, आरसीबी ने चेस कर लिया 172 को। और ये जो इंटरनेशनल मैच हुआ था यहाँ पे साउथ अफ्रीका ने आसानी से 16 ओवर 5 बॉल में 135 के टारगेट को चेस कर लिया था। प्लेयर्स बैटल के पहले कुछ इंपॉर्टेंट स्टैट्स है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी dream11 team बनाने के लिए, ग्रैंड लीग टीम बनाने के लिए। विराट कोहली का इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, 74 मैच में 2464, 2464 रन, 113 हाईएस्ट है। फाफ डुप्लेसिस का 6 मैच में दो सौ छियासठ रन है, उन्यासी हाईएस्ट है। एम एस धोनी का भी अच्छा रिकॉर्ड है, 10 मैच में चार सौ तिरसठ, चौरासी हाईएस्ट है। अंबाती रायडू ने 10 में 380 बनाया है, बयासी हाईएस्ट है। अजिंक्य रहाणे का 6 मैच में दो सौ इक्यासी रन, एक सौ तीन हाईएस्ट है। करण शर्मा ने यहाँ पे 4 मैच में 10 विकेट लिए हैं। तो इन सभी प्लेयर पे आपको नज़र रखनी है। 6 प्लेयर मैंने 11 में से बता दिए। कुछ और स्टैट्स है यहाँ पे। शिवम दुबे ने 2 मैच में 141 रन बनाए हैं, पंचानवे हाईएस्ट है, ठीक है। ऋतुराज गायकवाड़ ने 5 मैच में एक सौ इक्यासी बनाए, पैंसठ हाईएस्ट है। अभी रिसेंट फॉर्म दिख रही है यहाँ पे। हर्षल पटेल ने 7 मैच में 13 विकेट लिए हैं। थिक्साना ने 2 मैच में 7 विकेट लिए हैं। ग्लैन मैक्सवेल को रविंद्र जडेजा ने 18 बॉल में 4 बार आउट किया, तो ग्लैन मैक्सवेल को फिर से आउट कर सकते हैं। इसके बाद अंबाती रायडू को हर्षल पटेल ने 3 बार आउट किया 16 बॉल में। कुछ और प्लेयर्स बैटल है, देख सकते हो। मोइन अली ने 2 बार आउट किया, फाफ डुप्लेसिस को बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, 6 बॉल में ही 2 बार आउट कर दिया है। 4 बार जडेजा ने मैक्सवेल का आउट किया, ऊपर मैंने बता दिया। थिक्साना ने 2 बार आउट किया, लेकिन ये बॉल में कितना रन बनाया ये भी देखो, बहुत ज़्यादा पिटाई करते हैं मैक्सवेल थिक्साना की बॉल की। थिक्साना की पिटाई नहीं करते, थिक्साना के बॉल की।
शहबाज अहमद दो बार आउट हो चुके हैं थिक्साना की बॉल पे, सरफराज अहमद। फिर इसके बाद यहाँ पे दिनेश कार्तिक, ये सब एक एक विकेट वाला आप देख लेना। फिर आगे आते हैं, आगे यहाँ पे चलेंगे तो दो बार हर्षल पटेल ने मोइन अली का आउट किया है, तीन बार हर्षल पटेल ने रायडू का आउट किया है, ऊपर मैंने बता दिया था। अब हेड टू हेड मैच के रिकॉर्ड देख लेते हैं। लास्ट मैच जो हुआ था आरसीबी और चेन्नई के बीच में एक सौ तिहत्तर आरसीबी ने बनाया था, चेन्नई चेस नहीं कर पाई थी। यहाँ पे आरसीबी की तरफ से लोमरोर ने बयालीस, फाफ डुप्लेसिस ने अड़तीस, कोहली ने तीस रन, दिनेश कार्तिक ने छब्बीस रन, हर्षल पटेल ने तीन विकेट, ग्लेन मैक्सवेल ने दो विकेट, बाकी इन तीनों ने एक एक विकेट लिए थे। यहाँ पे देखोगे शहबाज अहमद ही नाम है इनका, ठीक है। डेवन कॉनवे ने छप्पन रन बनाया था, मोइन अली ने दो विकेट चौंतीस रन, अट्ठाईस रन गायकवाड़, तीन विकेट थिक्साना और एक विकेट ड्रियन प्रेटोरियस। तो हेड टू हेड में कुछ प्लेयर के रिकॉर्ड है वो आपको ध्यान देने हैं। Harshal Patel player of the match थे। सीएसके की तरफ से दो सौ सोलह बनाया, यहाँ पे एक सौ तिरानवे ही बना पाई आरसीबी की टीम। तो यहाँ पे देख सकते हो एक मैच जीता आरसीबी ने, एक मैच जीता चेन्नई ने हेड टू हेड में। यहाँ पे देख सकते हो आप शिवम दुबे ने एक बार फिर से पंचानवे रन बनाए। यहाँ पे ऊपर देखोगे शिवम दुबे का परफॉर्मेंस, ऊपर मैंने आपको बताया था काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है शिवम दुबे का। चार विकेट लिए थिक्साना ने, फिर से यहाँ पे थिक्साना का नाम आया है दोनों मैच में। जडेजा ने तीन विकेट लिए और प्लेयर्स बैटल में मैंने आपको मैक्सवेल के साथ बताया। शहबाज अहमद ने इकतालीस रन बनाए, चौंतीस run Dinesh Karthik, छब्बीस run Glenn Maxwell, दो विकेट हसरंगा और एक विकेट हैजलवुड। कुछ नाम ऐसे हैं जो कि कॉमन आ रहे हैं, ठीक है, वो आपको देखना है, कंपेयर करना है। फिर इसके बाद यहाँ पे चेन्नई ने फिर से जीत हासिल की, एक सौ छप्पन बनाया, चेस कर लिया। कोहली ने तिरपन रन, हर्षल पटेल ने दो विकेट, ग्लेन मैक्सवेल। फिर इसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ ने अड़तीस बनाया, रायडू ने बत्तीस, डुप्लेसिस ने इकतीस और मोइन अली ने तेईस। यहाँ पे अगले मैच में फिर से चेन्नई ने जीत हासिल की, यानी चेन्नई और आरसीबी के मैच में चेन्नई ज़्यादा मैचेज जीती है। लास्ट के कुछ मैचेज की बात की जाए, एक सौ इक्यानवे बनाया जाए बनाया और आरसीबी ने एक सौ बाईस ही बनाया। रविंद्र जडेजा का फिर से नाम आया, यहाँ पे इन्होंने बासठ रन बनाया, तीन विकेट लिया, डुप्लेसिस पचास रन, गायकवाड़ तैंतीस रन, मैक्सवेल बाईस रन, तीन विकेट हर्षल पटेल। अब आते हैं रिसेंट फाइव मैचेज की बात करते हैं। लास्ट मैच आरसीबी जीत के आ रही है, चेन्नई हार के आ रही है। उसके पहले दो मैच लगातार चेन्नई ने जीता था, आरसीबी ने दो मैच लगातार हारा था। प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो यहाँ पे फाफ डुप्लेसिस इंपॉर्टेंट है, अच्छी फॉर्म में है। चार मैच में से दो बड़ी इनिंग खेले हैं। और इसके अलावा विराट कोहली बहुत ज़्यादा अच्छी फॉर्म में है, मैं आपको दिखाता हूँ। लास्ट मैच में भी इन्होंने फिफ्टी रन बनाए, फिर आउट हो गए थे। और यहाँ पे देख सकते हो एटी टू बनाया था, तो तीन हाफ सेंचुरी आ चुकी है। लोमरोर को वन डाउन बैटिंग करने भेजा गया, छब्बीस काफ़ी तेज़ इनिंग खेली, प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं। मैक्सवेल का प्लेयर्स बैटल और हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और विकेट्स भी इन्होंने लिए थे, तो हो सकता है बॉलिंग दी जाए।
दिनेश कार्तिक फ्लॉप जा रहे हैं, इनको उतना मौका भी नहीं मिल रहा है, काफ़ी नीचे बैटिंग दी जा रही है। Shahbaz Ahmed head to head में अच्छा रिकॉर्ड है, बट कुछ खास कर नहीं पा रहे हैं, उतना मौका भी नहीं मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पे हर्षल पटेल है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, चार चार ओवर मिल रहा है, विकेट टेकिंग बॉलर है। वयस्क विजय कुमार को मौका दिया गया, चार ओवर में तीन विकेट लिया और इनका ये होम ग्राउंड है तो यहाँ पे ये फिर से विकेट्स ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराते हैं। विजय हजारे में आपने इनको देखा होगा, बहुत शानदार बॉलर हैं। वैदू हसरंगा ने कुछ खास किया नहीं था, लेकिन प्लेयर बहुत अच्छे हैं और बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा कर सकते हैं। परनेल लगातार अच्छा कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। मोहम्मद सिराज को लगातार विकेट्स मिल रहा है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके बाद इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे कुछ प्लेयर है, देख सकते हो। इनमें से अगर कोई खेलता है तो रिकॉर्ड आपके सामने है और करण शर्मा का रिकॉर्ड मैंने ऊपर आपको बता दिया, बहुत अच्छा है। बेंच पे कुछ प्लेयर है, उनके रिकॉर्ड आपके सामने दिख रहे हैं। अगर हैजलवुड खेलते हैं या तो फिर यहाँ से डेविड विले खेलते हैं तो अच्छा कर सकते हैं। अब यहाँ पे चेन्नई की प्लेइंग इलेवन की बात की जाए, कॉनवे लास्ट मैच में पचास बना के आ रहे हैं, दो अच्छी इनिंग आई है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। ऋतुराज गायकवाड़ बहुत अच्छी फॉर्म में, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे। अजिंक्य रहाणे इस बार बहुत अच्छी फॉर्म में आए हैं, बहुत तेज़ इनिंग खेल रहे हैं, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। शिवम दुबे का हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, बट अभी तक कुछ खास कर नहीं पाए हैं। मोइन अली इंपॉर्टेंट रहेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा कर सकते हैं। रविंद्र जडेजा बहुत अच्छी फॉर्म में है, लगातार विकेट्स मिल रहा है। धोनी को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, बैटिंग नीचे आती है। और आकाश सिंह अच्छी बॉलिंग की थी, दो विकेट लिया था। प्रिटोरियस विकेट कभी भी ले सकते हैं, अभी फ़िलहाल विकेट नहीं मिल रहा है। तुषार देश पांडे को डेथ ओवर में बॉलिंग दी जा रही है, भले ही ये रन ज़्यादा दे रहे हैं तो विकेट टेकिंग बॉलर है, विकेट मिल रहा है। थिक्साना अच्छा कर सकते हैं, हेड टू हेड में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। कुछ यहाँ पे बेंच पे प्लेयर है जिनके रिकॉर्ड आपके सामने दिख रहे हैं। सेंचनर वगैरह खेल चुके हैं कुछ एक मैच, विकेट भी लिया है तो यहाँ पे देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे कुछ बेंच पे प्लेयर है, बेन स्टोक्स वगैरह को मौका नहीं मिल रहा है, कुछ खास किया भी नहीं था जब खेले थे। दीपक चहर लास्ट मैच नहीं खेले थे, मगाला कुछ खास कर नहीं पा रहे हैं। बाकी यहाँ पे ये सभी प्लेयर हैं। बात करेंगे dream11 team की, उसके पहले कल हमने तीन मैचेज कवर किए थे, तीनों मैचेज हमारे अच्छे गए। सबसे अच्छा मैच हमारा कोलकाता मुंबई इंडियंस वाला गया, जिसमें हमने विनिंग शेयर की है। बाकी दोनों मैच में हमने इन्वेस्टमेंट नहीं किया था, मेंबर्स ने किया था, जिनकी विनिंग हमने यहाँ पे दोनों ही मैच की शेयर की है। टी टेन सभी इन्वेस्टमेंट नहीं करते, टी टेन थोड़े से रिस्की होते हैं और सभी मेंबर को हम लोग टी टेन की टीम देते भी नहीं हैं। हम प्रेशर नहीं बनाते कि आप टी टेन में इन्वेस्टमेंट करो। इन्होंने पहले ipl में नौ हज़ार लगा के तैंतीस हज़ार विन किया, तेईस हज़ार आठ सौ का प्रॉफिट हुआ। सेकंड वाले ipl में इन्होंने नौ हज़ार लगा करके सत्ताईस हज़ार पाँच सौ विन किया, सत्रह हज़ार आठ सौ पैंतालीस का इनको प्रॉफिट हुआ। ठीक है, इसके बाद हमने अपनी विनिंग भी यहाँ पे शेयर की है। आप देखोगे हमने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कल नहीं किया था बिजी शेड्यूल की वजह से। दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे के सोलह कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, एक लाख तीस हज़ार विनिंग और बयासी हज़ार रुपया प्रॉफिट हुआ। बाकी यहाँ पे स्क्रीनशॉट आपके सामने है।
और इसके अलावा अब बात करते हैं dream11 team की। यहाँ से ओपनिंग करने आते हैं कॉनवे, इंपॉर्टेंट रहेंगे, बाकी यहाँ से कोई भी अच्छी पिक मेरे को नहीं दिख रही है। बैटिंग सेक्शन में ये तीनों बैट्समैन लेके चल रहे हैं, गायकवाड़, विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस। यहाँ पे अजिंक्य रहाणे को आप जरूर अपनी टीम में ले सकते हो। फिलहाल मेरी टीम में जगह नहीं बनी है because मेरे को कुछ इंपॉर्टेंट बॉलर्स लेने थे। शिवम दुबे कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और वन डाउन बैटिंग करने लोमरोर आ रहे हैं, प्लेयर अच्छे हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हैं। यहाँ से मैंने चारों ऑलराउंडर को अपनी टीम में लिया है, हसरंगा, मैक्सवेल, मोइन अली और रविंद्र जडेजा। इंपॉर्टेंट है ये सभी। फ़िलहाल यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में मैंने तीनों पेसर लिए हुए हैं आरसीबी की टीम से, because Chennai की टीम में कोई भी ऐसा पेसर नहीं है जिसको लिया जाए। तुषार देशपांडे को आप ट्राई ज़रूर कर सकते हो, बट कंसिस्टेंट नहीं है। हर्षल पटेल इंपॉर्टेंट है, मोहम्मद सिराज और परनेल तीनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। वैसे हर्षल पटेल को बैटिंग में भी प्रमोट किया जा रहा है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। अदरवाइज इनको हटा करके आप थिक्साना को अपनी टीम में ले सकते हो, जो कि एक विकेट टेकिंग बॉलर है और हेड टू हेड में भी इनका अच्छा रिकॉर्ड है। इसके अलावा तुषार देशपांडे हैं, वेस्क विजय कुमार को भी आरसीबी की तरफ से ले सकते हो, लास्ट मैच में तीन विकेट लिया था, प्लस आकाश सिंह भी यहाँ पे एक ऑप्शन है। फिलहाल के लिए ये टीम बन के तैयार हुई है। कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पे Virat Kohli, Faf du Plessis number one choice है। इसके अलावा हसरंगा को अभी लोग इग्नोर कर रहे हैं, तैंतीस परसेंट का सिलेक्शन है, लेकिन ये कैप्टन की अच्छी चॉइस है, तीन चार विकेट ले जा सकते हैं कभी भी। एंड ग्लैन मैक्सवेल बॉलिंग करा सकते हैं पार्ट टाइम, सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंडर्स हैं, स्टार्टिंग में ही लेफ्ट हैंडर्स वगैरह आपको तो कई आपको स्टार्टिंग में लेफ्ट हैंडर देखने को मिलेंगे। जैसे कि अगर लोमरोर आते हैं बैटिंग करने वन डाउन, तो वहाँ पे बॉलिंग पे लगाया जा सकता है, बट बहुत ज़्यादा लेफ्ट हैंडर भी नहीं है। टॉप ऑर्डर में देखा जाए तो लगभग राइट हैंडर ही आपको दिखेंगे। विराट कोहली है, फाफ डुप्लेसिस हैं, इसके बाद एक लेफ्ट हैंडर आपको दिखाई देंगे लोमरोर, उसके बाद फिर से राइट हैंडर आ जाएंगे, अगर मैक्सवेल वगैरह आ जाएंगे। तो यहाँ पे बहुत लेफ्ट हैंडर नहीं है, तो यहाँ पे मोइन अली को उतना चांस नहीं मिलेगा, लेकिन रविंद्र जडेजा को चार ओवर बॉलिंग दी जाएगी, because right hander के अगेंस्ट लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं। इसके बाद तो यहाँ पे फिर से मैं आपको बता देता हूँ, विराट कोहली, फाफ डुप्लेसिस काफ़ी अच्छी चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टन की। यहाँ से रविंद्र जडेजा अच्छी चॉइस है क्योंकि इनका चार ओवर पक्का है, बट मोइन अली का पक्का नहीं है इस मैच में। इसके अलावा हसरंगा को आप बना सकते हो क्योंकि विकेट ये लेंगे, प्लस यहाँ पे वाइस कैप्टन के तौर पे आप मोहम्मद सिराज को बना सकते हो, हर मैच में विकेट ले रहे हैं। अभी क्या है कि ऋतुराज गायकवाड़ की लास्ट मैच में फॉर्म ख़राब हो गई, जब इनकी फॉर्म ख़राब होती है तो काफ़ी लंबे समय तक रहती है, आपने देखा होगा, और जब अच्छी बैटिंग करते हैं तो लगातार अच्छा करते हैं। तो आप वैसे अगर चाहो तो इनको वाइस कैप्टन बना सकते हो और कॉनवे को भी वाइस कैप्टन बना सकते हो, बाकी जो भी आपकी चॉइस है। रविंद्र जडेजा को आप बना सकते हो। डेली गिव अवे कॉन्टेस्ट के दो क्वेश्चन है, विराट कोहली कितना रन बनाएंगे और यहाँ से आपको बताना है कि रविंद्र जडेजा कितना विकेट लेंगे और कितना रन बनाएंगे। हैश टैग Saga Flashback और हैश टैग जो दूसरा देना है RCB versus CHE, या तो RCB vs CSK भी आप दे सकते हो, हैश टैग बिना स्पेस दिए। तो जो भी लकी विनर दो होंगे उनको एक एक हज़ार रुपये का विनिंग प्राइस दिया जाएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आएगा लाइक कर देना। आपका होस्ट दोस्त Ankur is signing out, bye bye.